राम राम, नमस्कार प्यारे दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है गमलों में हम सब्ज़ी कैसे लगाएँ और बिना मिट्टी के अपनी छतों पर कम जगह में कैसे सब्ज़ियाँ उगाएँ। देखिए, हमने पॉट्स में और ग्रो बैग में गोभी और broccoli लगाई हुई है। ये ग्रो बैग हमने घर पर खुद ही बनाए हैं और ये गोभी के broccoli के प्लांट लगभग एक महीने के हो चुके हैं। कितने बढ़िया हैं। मिक्सचर के तौर पे हमने सिर्फ वर्मी कंपोस्ट और कोकोपिट लिया है पिछहत्तर इंटू ट्वेंटी फाइव के रेशो से, ताकि छत पर हमारा वजन ना बढ़े। उसी मिक्सचर को हमने अपनी प्लास्टिक की रिसाइकलिंग बोतलों के तौर पे भरा है और उसमें palak लगाया है। palak की शोइंग करने के बाद पानी दिया है और बोतलों में छोटे-छोटे ड्रेन होल बनाए हैं ताकि जिससे एक्स्ट्रा पानी निकल सके। ऐसा करने से हम अपने घरों में palak, methi और बहुत सारी सब्जियां लगा सकते हैं, जैसे धनिया। ये है धनिया लगाया हुआ है, काफ़ी अच्छा है। इसमें एक बार हम काट चुके हैं। methi की जो पीछे वैरायटी थी वो देसी है और उसको हम पूरे सीजन में एक बार लगाने पर सात बार काट सकते हैं। ये हमने मटर लगाई हुई है। देखिए ये सरसों साग है बोतल में, इससे हम पत्ते वगैरह निकाल लेते हैं। ये देखिए फिर से मटर है, कितनी सुंदर खूबसूरत, देखिए कितनी अच्छी क्वालिटी की। इस प्रकार से लगाने से हम छोटी-छोटी ज़रूरतों का पूरा कर सकते हैं। थोड़ा सा पुदीना लगाया हुआ बोतल में, ये देखिए। फिर देसी methi, कितनी बेहतरीन kasuri methi भी लगाई हुई है। बोतल को कुछ इस प्रकार से काटें ऊपर से कि उसमें हम अच्छे से मिक्सचर को भर सकें और डायरेक्ट सोइंग कर दें। आप चाहें तो बोतल को सीढ़ी नुमा लटका भी सकते हैं, अगर जगह नहीं है तो बिल्कुल। ये देखिए धनिया कितना खूबसूरत। हम इन सभी की शॉर्ट वीडियो भी बना चुके हैं आपको दिखाने के लिए। अगर आपके घर में बिल्कुल भी जगह नहीं है या बहुत कम जगह है तो आप इस प्रकार से बोतलों में लगा सकते हैं। इससे आप हरे साग, लहसुन, प्याज, धनिया, palak उगा सकते हैं। ये देखिए सोया है, ये साग के तौर पे ही यूज़ करते हैं इसको। देखिए हमने अपने पुराने जूते जो हैं उनको रिसाइकिल के तौर पे यूज़ किया है। उनमें हमने धनिया लगाया है और palak लगाया है, कितना खूबसूरत है। ये एक नया तरीका है हमारा। methi भी लगाई है, काफ़ी अच्छी हो रही है। चुकंदर भी डाला हुआ है।
ये देखिए हमने खीरा लगाया, खीरा इसमें से हमने तोड़ भी लिया। ये देखिए ये पाइथनोकार्पिन वैरायटी है खीरे की। हर पॉइंट पे खीरे आते हैं, फीमेल फ्लावर आते हैं। ये देखिए छोटा सा ग्रो बैग है, नौ इंच बाई एक फीट का। ये टमाटर लगाया है ग्रो बैग में। ये देखिए कितना बेहतरीन, अभी लगभग तीस से चालीस दिन का पौधा है और इतना अच्छा चल रहा है। ये भी लगभग चालीस दिन का ही पौधा है टमाटर का। ये दूसरी वैरायटी है, वो दूसरी वैरायटी है। कितना अच्छा है। आप अपने अपने घरों में ये टमाटर के पौधे लगा सकते हैं, मिर्च के पौधे लगा सकते हैं। मिक्सचर के तौर पे आप कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट को ही यूज़ करें। देखिए ये हमने एक काली मिर्च है, काली मिर्च मतलब ये chili है पर काले रंग की है, खाने में बहुत तीखी होती है, गमले में काफ़ी आसानी से ग्रो हो जाती है और बहुत ज़्यादा संख्या में इसमें मिर्च आती है। तो हम इसे अपने खाने के तौर पे यूज़ करते हैं। और हमने आलू लगाए हुए हैं ग्रो बैग में। ये थोड़ा बड़ा बैग है ग्रो बैग, तो इसमें लगाए हुए हैं हमने। और ये देखिए एक ग्रो बैग में हमने pineapple लगाया हुआ है। pineapple को लगाने के लिए मार्केट में आने वाले pineapple को ऊपर वाले भाग को काट दें और उसे डायरेक्ट सॉइल में या फिर अपने मिक्सचर में लगा दें। लगभग छः महीने में वो जड़ें काफ़ी अच्छे फैला लेगा और लगभग डेढ़ साल में उसमें एक नया pineapple आ जाएगा। ये देखिए हमने कितने सारे ग्रो बैग में आलू लगाए हुए हैं, ये बहुत बेहतरीन है। तो इस प्रकार से आप अपने घरों में टेरिस पर कुछ क्रिएटिव कर सकते हैं, अपने घर की ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं। ये देखिए पूरा एक सर्कल में कितनी सारी वेजिटेबल्स बोतल में लगाई हुई है। ये देखिए छोटा सा अगर परिवार है तो आप इस प्रकार से भी कर सकते हैं। और गमले में मिर्च ये देखिए लगाएं, काफ़ी बड़ी संख्या में इसमें मिर्च आई हुई है। मिक्सचर का ही ध्यान देना आपको, जो मिक्सचर बताया वही यूज़ करें। और उसमें खाद के तौर पे एन पी के उन्नीस उन्नीस का इस्तेमाल कर सकते हैं आप, जब भी चाहें तब यूज़ करें। उसमें हर सप्ताह में एक बार ज़रूर डालें एन पी के उन्नीस उन्नीस। और कुछ हाइब्रिड प्लांट सेकंड जनरेशन के भी आप गमलों में लगा सकते हैं, जिसमें आलू और टमाटर एक ही पौधे में होते हैं, जैसा कि ये है। मैंने इस पर एक पूरी डिटेल वीडियो भी बनाई हुई है। हमारे एक पौधे से, एक गमले से लगभग एक किलो आलू और एक किलो के समथिंग टमाटर हमें प्राप्त हुए थे। लगभग नौ इंची के गमले में हमने इसको लगाया था। ये देखिए कितना बेहतरीन है। अगर आपको ये सीखना है या लगाना है तो आप हमारी grafting tomato and potato video को जाकर देख सकते हैं, जिसमें हमने शुरुआत से लेकर आखिर तक इस विधि को बताया गया है। हमने इसमें आलू जो है वो लाल वाला आलू, सिंदूरी आलू को इस्तेमाल किया है। काफ़ी अच्छी संख्या में ये आता है और बीमारियों के प्रति रेजिस्टेंस है। हमने शिमला मिर्च भी लगाई है गमलों में। गमले हमारे वही नौ इंच, दस इंच के हैं। शिमला मिर्च भी काफ़ी आप लगा सकते हैं। एक पौधे पे लगभग दो किलो शिमला मिर्च तीन चार महीने में आसानी से लग जाती हैं और ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं होती है, बस सहारा देने की ज़रूरत होती है। तो किसी बाँस की खपच्ची या लकड़ी का सहारा आप दे सकते हैं। मैं सभी दोस्तों से कहता हूँ, जिसके पास अगर ज़मीन खेती योग्य नहीं है, शहरों में रहते हैं तो गमलों में कुछ ना कुछ इस प्रकार से वेजिटेबल्स लगाएँ और कोई जानकारी चाहिए तो मुझसे आप बिना संकोच किए हुए कमेंट के माध्यम से ले सकते हैं। ये हमने टमाटर लगाए हुए हैं गमलों में ही। ये हमारी ननहंस की वैरायटी है। ये देखिए, इस गमले में लगभग सौ से ज़्यादा टमाटर हैं। लगभग पाँच किलो के करीब इसमें टमाटर आए थे। और ये दूसरा प्लांट जो है, ये प्लांट है टमाटर का ही और इनडिटर्मिनेट वैरायटी है बयालीस छियासठ नामधारी की। और लगभग इसमें भी हमने पूरे सीज़न में पाँच किलो टमाटर एक गमले से लिए थे। और इसको थोड़ा केयर की आवश्यकता होती है। इसके लिए आप खपच्ची के माध्यम से, लकड़ियों के माध्यम से पूरा सर्कल करके पौधे को रोल कर सकते हैं या फिर दीवार के सहारे धागे की सहायता से आप पूरे पौधे को सहारा दे सकते हैं। इस प्रकार से आप काफ़ी अच्छे पौधे उगा सकते हैं। ये देखिए, इस प्रकार से पूरा सहारा दे सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।